तो इस सवाल के अंदर सारी बातें बोल दिया इसने। अब Debtor का बैलेंस दे रहा है ओपनिंग बारह हजार, तो हमने क्या लिखा है यहाँ, to balance, to balance BD, और ये आ गया सर बारह हजार, और by balance, by balance CD, कितना बैलेंस आ गया Debtor का ही हमारा चौदह हजार। आगे आ जाते हैं, Stock इनवॉइस प्राइस या आईपी, बात एक ही है, तो to balance, to balance BD, sir stock कितने का है सोलह हजार, और बाय बैलेंस, बैलेंस सीडी कितने का है सत्रह हजार, ठीक है ना। ये भी हो गया, ये भी हो गया। Cash sales, cash sales during the year, तो सर कैश सेल्स हमारा दे रखा है, इसको देख लेंगे। कहता है credit sales twenty percent more than the cash sales, यानी जो क्रेडिट सेल्स होगा ना, देखिए आप यहाँ पे ना क्रेडिट सेल्स दिया ही नहीं है, देख रहे हैं आप। तो मेन पॉइंट यही था मुझे बताने का। कहता है सर हमारा कैश में सेल्स है, कैश में सर सेल्स कितने दे दिए इसने साठ हजार। दूसरा कहता है क्रेडिट सेल्स जो होगा वो होगा कितना, मोर देन the, यानी ट्वेंटी परसेंट एक्स्ट्रा होगा। तो सर ट्वेंटी परसेंट इसका एक्स्ट्रा कितना होगा, बारह हजार ऐड कर देंगे, यानी मीन सेवेंटी टू थाउजेंड। यहाँ मैं ब्रैकेट में भी लिख देता हूँ साठ हजार में आप बारह हजार प्लस कर देंगे, ठीक है। आगे कहता है total amount deposit to H O during the year, total amount कितना डिपॉजिट किया है उसने, लेकिन ये थोड़ा सा अगर देखा जाए तो इसका टोटल करते हैं तो क्या आता है एक लाख, जैसे हमारा कैश सेल्स ये और क्रेडिट्स नहीं, इसका तो टोटल होगा नहीं, मैं गलत जा रहा हूँ, ठीक है, यहां तक समझ में आया। कहता है total amount deposit, total amount deposit का मतलब टोटल हमारे पास पैसा कितना था एक लाख सत्ताईस हजार, जिसमें से नगद सेल्स था, कैश सेल्स कितना था हमारा साठ हजार, तो बाकी का पैसा कहां से आया, कलेक्शन हुआ होगा, किससे, Debtor से। सर कितना कलेक्शन होगा बताओ, सिक्सटी सेवन, जो कि हम यूज कहां कर लेंगे Debtor में, बाय कैश कितना सिक्सटी सेवन, और यहां पे आ जाएगा हमारा क्या, कैश सेल्स जो कि था साठ, और क्या आ जाएगा बाय साइड में क्रेडिट सेल्स, क्रेडिट सेल्स जो कि कितना था हमारा सेवेंटी टू। समझ में आ रहा है यहां तक, ये वाला पॉइंट समझ में आया। कहता है goods return by branch to HO at invoice price, goods return by branch तो कहां आएगा, बाय रिटर्न कितने रुपए का, पांच हजार रुपए का रिटर्न हो गया। इसके बाद कहता है एक्सपेंस पेड, कितने का एक्सपेंस पेड किया है सर, बताइए। तो यहां पे आ जाएगा एक्सपेंस पेड, और आपने कहा सर कितने का, दस हजार। इसके बाद कहता है डिस्काउंट अलाउड टू कस्टमर दो हजार, तो एक तो Debtor में आएगा कितने, और सेकंड यहां आ जाएगा डिस्काउंट दो हजार। इसके बाद बैड डेट्स रिटर्न ऑफ कितने का, एक हजार, इधर आएगा कितने, सेकंड यहां भी आ जाएगा बैड डेट्स कितने, एक हजार, ठीक है। एबनॉर्मल लॉस दो हजार का बोल दिया इसने, और एबनॉर्मल लिख भी दिया है, तो बाय मैं ए बी एल लिख रहा हूं इसको, लॉस कितने का, दो हजार। कहानी खत्म होती है यहां तक। अब बस लोडिंग का प्रोसेस रह गया, ठीक है ना। अब हमें यहां से क्या निकालना है, कुछ नहीं। क्रेडिट सेल्स पहले से ही पता था, क्रेडिट सेल्स हमें पता चल गया था सेवेंटी। मेरे हिसाब से ये दोनों साइड बराबर हो जाना चाहिए, क्योंकि इसमें से कुछ निकलना तो है नहीं। तो बारह हजार, बहत्तर हजार, eighty four thousand, eighty four thousand minus sixty seven thousand minus दो हजार माइनस एक हजार, तो दोनों साइड क्या हो गया, बराबर। तो यहां पे अगर Debtor अकाउंट नहीं भी बनाओगे ना तो हमारा सॉल्यूशन आ सकता था, समझ रहे हो बात को, आ सकता था क्योंकि Debtor से कुछ यूज नहीं करना। लेकिन सवाल में कहता है कि प्रिपेयर Branch Debtor अकाउंट, तो इसलिए हमने क्या करा, ब्रांच का Debtor अकाउंट प्रिपेयर किया। समझना इस बात को। चलिए अब लोडिंग की बारी आ गई। अब ये भी दोनों साइड ना मैच हो जाएगा। इधर कुछ भी गुड सेंट नहीं दिया पूरे सवाल में, तो इधर क्या आएगा, गुड्स सेंट। निकाल लेते हैं गुड सेंट, साठ हजार, बहत्तर हजार, पांच हजार, दो हजार, सत्रह हजार, one fifty six, one fifty six minus में सोलह, देखिए गुड सेंट कितना आ रहा है, एक चालीस, ठीक है। यहां तक क्लियर हो गया, ये अकाउंट ये अकाउंट। अब लोडिंग की बात करते हैं। बाय साइड में लोडिंग किस किस पे लोडिंग निकलेगा, गुड सेंट पे, तो एक चालीस पे बीस परसेंट, सोलह हजार पे यानी ओपनिंग स्टॉक सोलह हजार पे बत्तीस सौ, ठीक है। अब टू लोडिंग।
किस पे सर? रिटर्न पे, रिटर्न पाँच हजार पे एक हजार, twenty percent. Abnormal loss, abnormal loss दो हजार, दो हजार पे ट्वेंटी परसेंट चार सौ, और बाकी बचा हुआ यहाँ आ जाएगा ना, बाकी बचा हुआ कितने? सोलह सौ, बाकी बचा हुआ यहाँ आ जाएगा दैट इज सोलह सौ रुपये। ठीक है, आगे आ जाते हैं सर। अब सीडी पे भी आएगा, यानी क्लोजिंग स्टॉक चौंतीस सौ। तो सवाल देखिए बहुत आसान था ये, मैंने सिर्फ वो जो थोड़ा सा पॉइंट है इसलिए कर दिया। पैंतीस चार सौ, अट्ठाईस हजार बत्तीस सौ, इकतीस दो सौ। तो सर ये लॉस आ गया ना, लॉस आ रहा है, चेक करिए। नहीं ये पैंतीस चार सौ नहीं होगा, मैंने गलत टोटल कर लिया सर, ये गलत टोटल हो गया। एक, ये आ गया हमारा इकतीस दो सौ, इकतीस दो सौ, इकतीस दो सौ और to gross profit. Sir minus करो एक हज़ार चार सौ, चौंतीस सौ, अड़तालीस सौ, अड़तालीस सौ माइनस इकतीस दो सौ, छब्बीस चार सौ। और ये आंसर मुझे कहीं देखा देखा लग रहा है, बाय ग्रॉस छब्बीस चार सौ। ठीक है, यहां से क्या निकाल लोगे, नेट प्रॉफिट और टू एन पी है ना, इधर ही लिख देते हैं छब्बीस चार सौ, सोलह सौ, दस हजार, दो हजार, एक हजार, ग्यारह आठ सौ, यहाँ आ जाएगा। क्लियर? कोई दिक्कत क्वेश्चन में?